Hello friend, welcome to my channel Meenu Aggarwal. कैसे हैं आप सभी? तो आज की video chapter one chemical reactions and equations के बारे में है। Let's get start. Chemical reaction, whenever a chemical change occur we can say that a chemical reaction taken place. For example, food digested in our body, rusting of iron. तो हम इससे समझ रहे हैं जब जहाँ पर भी केमिकल चेंज होगा, ठीक है, तो हम कहेंगे chemical रिएक्शन हुआ है। अभी केमिकल चेंज क्या होता है? फॉर एग्ज़ाम्पल, हम हमने एक कागज़ लिया, मैंने उसे जला दिया, ठीक है, जलाने के बाद जो राख होगी क्या मैं उसे कागज़ में बदल दूँगी? नहीं, तो वो केमिकल चेंज है। अब इसी का एग्ज़ाम्पल मैं ले लेती हूँ फिज़िकल चेंज का। तो मैंने कागज़ लिया, उसका मैंने एरोप्लेन बनाया फोल्ड करके, तो वापसी मैंने उस कागज़ को लिया और मैंने उसे जो फोल्ड किया हुआ था उसे मैंने खोल दिया। खोलने के बाद अब क्या होगा? होगा कि वो उसके ऊपर कुछ ना कुछ क्रीज आ गई होगी, लेकिन है तो वो अभी भी कागज़ ना, तो इसलिए वो कहेंगे फिज़िकल चेंज, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं केमिकल इक्वेशंस। अब केमिकल इक्वेशन होता क्या है? केमिकल इक्वेशन कुछ नहीं है, बस केमिकल रिएक्शन जो होती है उसे मैं सिंबॉलिकली शो करती हूँ ताकि जो केमिकल रिएक्शन हुई है वो और अच्छे से क्लियरली समझ आ जाए। जैसे कि हमारे पास एग्जांपल है इसका केमिकल इक्वेशन का, magnesium is burn into air to form magnesium oxide can be represented as M G plus O two M G O. तो क्या हुआ इसमें, मैग्नीशियम जल गया है एयर में और मैग्नीशियम ऑक्साइड हमें मिल गया। सेम मैंने इसी को रिप्रेजेंट, इस केमिकल रिएक्शन को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया एक इक्वेशन के फॉर्म में इनके सिंबल्स का यूज़ करके, तो बहुत अच्छे से मुझे क्लियरली समझ भी आ रहा है कि M G plus O two M G O, ठीक है। तो इसी तरीके से हाँ, बहुत अच्छे से क्लियरली ओवरव्यू मिल जाता है हमें इक्वेशन से, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इसी में। तो ये है, we can observe or recognise a chemical reaction by observing change in state, colour by evolution of gas या बाय चेंज इन टेम्परेचर। तो हम ऑब्जर्व करते हैं जो केमिकल रिएक्शन होती है वो केमिकल Sorry change in state state में चेंज हो जाता है, कलर में चेंज हो जाता है, या एवोल्यूशन ऑफ गैसेस, ठीक है, या फिर चेंज इन टेम्परेचर, हमें ये सब चीज़ें मिल जाती है केमिकल रिएक्शंस में। केमिकल रिएक्शन मैं तब बोलूँगी जब उसमें ये सब चीज़ों के चेंजेस आएगा। जैसे कि मैंने कागज़ का जैसे एग्जांपल लिया था शुरुआत में ही, तो उसका कलर भी चेंज हो गया। वो वाइट कलर का कागज़ था, मैंने जला दिया, वो किसमें बदल गया, ब्लैक में, ठीक। जब वो ब्लैक में बदल गया है तो अब मैं कहूँगी केमिकल रिएक्शन हुआ है, चेंज आ गया, उसके स्टेट में भी चेंज आ गया, राख बन गया, ठीक। तो इसी तरह कलर भी और स्टेट में दोनों में चेंज आ गया, तो मैं कहूँगी केमिकल रिएक्शन है। तो उस एग्जांपल से हमें ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है। आगे बढ़ते हैं, physical state of the reactant and product are mention to make chemical reaction more informative. Example we use gas के लिए हम जी यूज़ करते हैं, एल के लिए एल यूज़ करते हैं, लिक्विड के लिए एस करते हैं, सॉलिड के लिए ए करते, ए क्यू करते हैं एक्वेस सॉल्यूशन के लिए, ठीक है। तो केमिकल इक्वेशन को और ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए मैं इन सिंबल्स का यूज़ करती हूँ। जैसे कि गैस, अगर मैं मैग्नीशियम ले रही हूँ तो ये सॉलिड स्टेट में ले रही हूँ मैं, तो एस लगा दूँगी। ऑक्सीजन एयर के, एयर में मिल रहा मतलब गैस है तो जी लगा दूँगी। मतलब बहुत ज़्यादा मुझे ये भी पता लग जाएगा कौन सी स्टेट में मैं कौन सा पदार्थ ले रही हूँ, सब्सटेंस ले रही हूँ, तो इसलिए हम ये चीज़ भी यूज़ करते हैं। अब आते हैं बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन। तो बैलेंसिंग क्या बोल रहा है, तो बैलेंस करते हैं हम केमिकल इक्वेशन को so that number of atoms of each element involved in the reaction remain same at the reactant and the product side. हम बैलेंस किस लिए करते हैं केमिकल इक्वेशन को, इसलिए करते हैं ताकि जो रिएक्टेंट, रिएक्टेंट हो गया लेफ्ट साइड, फॉर एग्जांपल इसी में ही देख लेते हैं, ये मेरा क्या है रिएक्टेंट, और रिएक्शन होने के बाद मुझे क्या प्राप्त हुआ या क्या मिला जो भी है, तो वो मेरा हो गया लेफ्ट साइड यानी प्रोडक्ट, ठीक। तो मैं इन्हें क्या करूँगी, बैलेंस कर दूँगी ताकि जो इक्वल हो जाए। लेफ्ट साइड में जितने भी एलिमेंट के एटम्स हैं वो दूसरी साइड में जो है प्रोडक्ट साइड में वो इक्वल हो जाए, जो हमें लास्ट में मिली है, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
कॉम्बिनेशन रिएक्शन। अब हम टाइप्स ऑफ रिएक्शंस पढ़ेंगे। हमने chemical reaction देख लिया, केमिकल इक्वेशन देख लिया, बैलेंसिंग भी देख लिया। तो balancing of equation, how to balance, balance हम कैसे करते हैं, इसके ऊपर मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगी आफ्टर this video, ठीक है, ताकि और अच्छे से पता लग जाए बैलेंसिंग इक्वेशन कैसे करते हैं, ठीक। तो इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, don't worry. तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन जो कि एक टाइप्स ऑफ रिएक्शन है, तो देखते हैं जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है, two or more elements combine to form a new single substance, ठीक। इस पॉइंट को याद रख लेंगे। जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है वो किससे मिलकर, इसके नाम में क्या लिखा है, कॉम्बिनेशन, तो ये कंबाइन हुआ है। इसके एग्जाम्पल देख लेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शंस के एग्जाम्पल है calcium oxide plus H two O, तो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस मुझे ये मिल गया। तो ये क्या कह रहा है, कंबाइन होकर ही तो बन रहा है ना एक, तो ये इसके एग्जाम्पल्स है, ठीक है। सी ए ओ एच का होल ट्वाइस जो है, slaked lime is use for white washing walls, it react will C O two to form C A C O three, gives a shiny finish to the wall. तो जिस तरह ये लिखा है उसी को इन्होंने इक्वेशन फॉर्म में समझा दिया। तो burning of coal, formation of water, ठीक है, ये सब रिएक्शन से याद करना है। आगे बढ़ते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। एक्सोथर्मिक रिएक्शन जो होता है ये वो रिएक्शन है जिसमें हीट का निकलना होता है, बस सिंपल, ठीक है, हीट का निकलना होता है प्रोडक्ट साइड में। जैसे हम पढ़े हैं पीछे, एल एच एस की साइड होता है रिएक्टेंट, आर एच एस की साइड होता है प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट साइड मतलब आर एच एस की साइड में, ठीक है, एक रिएक्शन में। तो जैसे कि ये है, इसमें क्या होएगा, हीट का निकलना होएगा, ठीक। तो हम इस तरीके से इसे शो करते हैं, प्लस एक छोटा सा ट्रायंगल शो करते हैं हीट के लिए, ताकि पता लगे हीट निकल रहा है। आगे बढ़ते हैं, respiration also a exothermic reaction, decomposition of vegetable matter into compost, ठीक है। अब डिकम्पोजिशन रिएक्शन पढ़ेंगे।
ये बिल्कुल ही ये अपोजिट होता है कॉम्बिनेशन का। कॉम्बिनेशन में क्या होता है, वन टू और मोर सब सब्सटेंस मिलकर क्या बनाते हैं, सिंगल वन। तो ये बिल्कुल ही उल्टा है, सिंगल सब्सटेंस टूट जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा, नाम पर ही जाए डिकम्पोजिशन मतलब टूटना, तो टूट कर क्या बनाएगा, टू और मोर सब्सटेंस, ठीक है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है। डिकम्पोजिशन भी अब क्या होते हैं, थ्री टाइप्स के होते हैं। थर्मल डिकम्पोजिशन होता है एक, थर्मल में क्या होता है, when a decomposition reaction is carry out by heating. अगर मैं किसी भी सिंगल सब्सटेंस को हीट प्रोवाइड कर दूंगी और उससे रिएक्ट करके क्या हो जाएगा, टूट जाएगा टू और मोर सब्सटेंस में, तो मैं कहूँगी थर्मल डिकम्पोजिशन हुआ है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इसके सेकंड टाइप पर, जो कि डिकम्पोजिशन का टाइप है। ये मेरे पास थर्मल डिकम्पोजिशन के एग्जांपल्स है, ये सभी अच्छे से याद कर लेना, ये सभी तीनों एग्जांपल्स, डिस, डिजन, डिस, ठीक। नेक्स्ट डिकम्पोजिशन रिएक्शन पढ़ेंगे अब हम, जो कि होगी इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। अब इसमें क्या है, डिकम्पोजिशन सेम है, बस इसमें क्या होगा, जो सिंगल सब्सटेंस है वो कैसे टूटेगा, इलेक्ट्रिक करंट अगर मैं पास कराऊंगी वो तब टूटेगा। तो मुझे, मेरे पास ये वाला एग्जांपल है इसका, एच टू ओ का। Next photolytic decomposition. Photolytic decomposition में क्या होता है, लाइट की प्रेजेंस में होता है ये, मतलब जो सिंगल सब्सटेंस है वो तब टूटेगा जब मैं उसे लाइट पास करूँगी। ये ट्यूब लाइट, ये वाली लाइट नहीं, सनलाइट हो गई जैसे, ठीक है। तो मेरे पास इसका एग्जाम्पल है ये वाला, then ये वाला। इन सभी को अच्छे से याद कर लेना ताकि पेपर में अगर डेफिनेशन आए तो एग्जाम्पल्स के साथ लिख सके। अब है मेरे पास next reaction endothermic reaction. Endothermic बिल्कुल ही उल्टा होता है एक्सोथर्मिक का। एक्सोथर्मिक में क्या होता है, मैं रिलीज़ करती हूँ, मतलब अगर हम रेस्पिरेशन का भी एग्जांपल है तो हम रिलीज़ करते हैं ना हीट, तो वो हो गया एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब हो गया एंडोथर्मिक। एंडोथर्मिक में क्या होता है, हमें रिक्वायर होता है energy in the form of heat. इसमें रिक्वायर चाहिए, मतलब इसमें चाहिए, ठीक है। उसमें प्रोडक्ट साइड पे शो करते हैं और इसमें रिएक्टेंट साइड पर होता है एंडोथर्मिक रिएक्शन। रिएक्शन में जो हीट होता है रिएक्टेंट साइड पर होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और ये एंडोथर्मिक का वैसे भी एग्जाम्पल है दिस, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है डिप्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। डिप्लेसमेंट रिएक्शन, डिप्लेसमेंट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। दिस रिएक्शन बहुत अच्छे से समझना है हमें। तो the reaction, the chemical reaction in which an element displaces another element from its solution. तो इसके लिए हम चैप्टर थ्री की रिएक्टिविटी सीरीज ओपन कर लेंगे। तो गाइज ये हमारी रिएक्टिविटी सीरीज़ है दिस, क्या ये इसकी रिएक्टिविटी जो टॉप पर होता है वो उसकी सबसे ज़्यादा होती है और जो नीचे आते जाते हैं उनकी सबसे कम, एकदम मतलब लिस्ट, ठीक है। तो देखते हैं पोटेशियम सबसे, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron. अच्छे से इसे एक बार रीड कर लेंगे फिर याद हो जाता है, लिख कर देखना हो जाएगा याद। और इसी के बेसिस पे हम डबल डिप्लेसमेंट और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस करेंगे, ठीक। तो lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold, ठीक है। चलो इसी का एक एग्जांपल ले लेते हैं double displace sorry displacement reactions का। जैसे एफ ई है प्लस कॉपर सल्फेट है। अब इनमें से किसका रिएक्शन रिएक्टिविटी सीरीज में देखेंगे, एफ ई मतलब आयरन और सी यू मतलब कॉपर। तो एफ ई ऊपर है, ये रहा एफ ई ऊपर है, सी यू मतलब कॉपर नीचे है, ठीक है। तो ज़्यादा रिएक्टिविटी किसकी हुई, एफ ई की हुई। तो मतलब एफ ई क्या करेगा, इसे डिस्प्लेस कर देगा एस ओ फोर में से। तो एफ ई ने डिस्प्लेस कर दिया इसे एस ओ फोर में से, तो क्या बन जाएगा, F E S O four, और जबकि जो कि कॉपर अब रह जाएगा अकेला, ठीक है। तो इसी के ऊपर ये भी है, इसका भी एक बार देख लेते हैं। जिंक है और कॉपर है। अब देखेंगे जिंक की ज़्यादा रिएक्ट जिंक की रिएक्टिविटी ज़्यादा है या फिर कॉपर की, तो देखते हैं। जिंक ऊपर है, कॉपर नीचे है, तो जिंक की रिएक्टिविटी ज़्यादा हुई, मतलब जिंक भी अभी से डिस्प्लेस कर देगा, जिंक एसओ फोर बना लेगा प्लस में कॉपर, कॉपर बेचारा अब की बार भी अकेला, ठीक है। तो इसी के ऊपर है ये सभी, अच्छे से याद कर लेना है रिएक्टिविटी सीरीज।
तो हम डिप्लेसमेंट रिएक्शन समझ चुके हैं। अब क्या है ने, अब ये जो है बहुत अच्छे से समझ लेना, एक बार रीड करोगे तो हो जाएगा, ठीक है। ये हमारी क्या है, रिएक्शन है जो कि हम समझ चुके हैं। The nail become brownish in colour with and the blue colour of copper sulphate solution fade, ठीक है। अब जो नया बना है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का वो फेड हो जाएगा। Other reaction we have this, ठीक है। तो अब देख लेते हैं। Next reaction we have double displacement reaction, the reaction in which two different atoms या group of atoms are mutually exchange. मतलब डबल डिप्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है, आपस में एक्सचेंज कर लेते हैं। जैसे एन एस ओ फोर है तो उसने एन ए सी एल के साथ कर लेगा रिएक्शन, और बी ए किसके साथ कर लेगा रिएक्शन, सल्फेट के साथ। तो बैरियम किसके साथ करेगा, सल्फेट। तो अब क्या मिलेगा मुझे, एन ए सी एल, ठीक, बैरियम सल्फेट, ठीक है। तो इसी तरह है हमारे पास। A white substance is formed due to the above reaction. इसमें the insoluble substance is called precipitate. तो जब ये रिएक्शन हुई है तो इसमें मुझे एक वाइट कलर का रिया वो मिलेगा सब्सटेंस जिसे प्रेसिपिटेट कहेंगे, जो इनसॉल्यूबल होता है, नीचे जम जाता है, ठीक। तो प्रेसिपिटेट रिएक्शन का अब एक और देख लेते हैं। Precipitate reaction, any reaction that produce a precipitate is called a precipitate reaction, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास ये वाला एग्जाम्पल है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट। अब हमारे पास है ऑक्सीडेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन होता क्या है, oxidation is the gain of oxygen या लॉस ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, कॉपर है, क्या बना लिया इसने, कॉपर ने रिएक्शन करा ऑक्सीजन के साथ हीट की प्रेजेंस में, तो अब इसने क्या बना लिया, कॉपर ऑक्साइड। तो इसने क्या करा, गेन करा है, कॉपर को क्या करा है, गेन किया है। तो when a copper is heated a black colour appear if, if copper oxide is reacted with hydrogen gas then again copper becomes brown, a reverse reaction take place. तो यहाँ से मुझे क्या समझ आया है, देखते हैं।
तो इन्होंने क्या करा, कॉपर ऑक्साइड को दोबारा से हीट करा। हीट करने के बाद देखो ना, copper oxide is reacted with hydrogen gas. Hydrogen के, हाइड्रोजन गैस के साथ इन्होंने रिएक्शन करवाई कॉपर ऑक्साइड की, heat in the presence of heat, this heat ऐसे। तो हीट की प्रेजेंस में इन्होंने करवाया तो कॉपर दोबारा अकेला हो गया, फिर हमें मिल गया एच टू ओ। ठीक है, तो ये एक तरह का रिवर्स रिएक्शन है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉपर था, कॉपर था, इन्होंने जो हमें मिला कॉपर ऑक्साइड, उन्होंने दोबारा रिएक्शन करवाया। ठीक है, तो रिएक्शन के बाद हमें कॉपर मिल गया। तो इसके बाद अब क्या हुआ, एक तरह का रिवर्स ही हो गया ये, जैसे कि ये है। ठीक है, तो अब देखेंगे रिडक्शन, और हमने ऑक्सीडेशन पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे रिडक्शन रिएक्शन। रिडक्शन में क्या होता है, is the loss of oxygen gain of hydrogen, बिल्कुल अपोजिट है ऑक्सीडेशन का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम्म, redox reaction, the reaction in which one reactant get oxidized while other get reduced, मतलब दोनों रिएक्शन एक ही साथ रिडॉक्स रिएक्शन कहेंगे। ठीक है, तो कॉपर ऑक्साइड है, ठीक है, हाइड्रोजन के साथ इसने रिएक्ट करा, तो अब क्या हुआ, कॉपर ऑक्साइड ने हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करा in the presence of heat, तो कॉपर तो अकेला हो गया, मतलब रिडक्शन हो गया, इसके पास जो ऑक्सीजन था वो हट गया। अब हाइड्रोजन को देखते हैं, लेकिन हाइड्रोजन के पास अब क्या आ गया, ऑक्सीजन आ गया। तो अब हम, मैं उसे कहूँगी वो तो ऑक्सीडेशन हो गया। तो हमने क्या पढ़ा था ऑक्सीडेशन में, गेन ऑफ ऑक्सीजन, तो यहाँ पर क्या हो गया, हाइड्रोजन का गेन ऑफ ऑक्सीजन। और कॉपर ऑक्साइड में मतलब रिडक्शन में हमने क्या पढ़ा था, लॉस ऑफ ऑक्सीजन, तो यहाँ पर लॉस हो गया ऑक्सीजन का। ठीक है, तो इसी के अनदर एग्जांपल है हमारे पास। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं।
हमारे पास है अब कोरोजन होना, कोरोना सुना ही होगा ये वर्ड डेली लाइफ में, कोरोजन हो गया आयरन का, है ना। तो अब आगे पढ़ते हैं around it such as moisture etcetera. ठीक, अब इसका एग्जांपल लेके तो ठीक है, तो इसी को हम कोरोजन कहते हैं। कोई भी लोहे का गेट है उसके ऊपर अगर हम पानी वानी डेली डालेंगे तो एक टाइम आएगा वो गल जाता है, मतलब उसमें वो जंग When a fat and oxidized, they become and their smell and antioxidants are added to food containing fats. Antioxidants हो गए जैसे कि कोई भी चिप्स वगैरह, हम कुरकुरे वगैरह की पन्नी हो मतलब।